जब किसी को चोट लग जाती है और उसको कोई जख्म, कट या बाउंड लग जाता है एक्सीडेंटली, या तो वो दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है या फिर किसी चीज से, धारदार नुकीली चीज से उसको कोई कट बाउंड लग जाता है, तब डॉक्टर के द्वारा ये povidone iodine ointment जो है प्रिस्क्राइब किया जाता है। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Unique Medicine यूट्यूब चैनल और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे povidone iodine ointment के बारे में। तो गाइज, अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगता है तब लास्ट में इसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और साथ ही साथ दोस्तों घंटे के बटन को दबा के ऑल पर क्लिक कर लीजिए ताकि आपको नई नई वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें और आप समय समय पर नई नई जानकारी पाते रहें। तो चलिए बात कर लेते हैं इस povidone iodine ointment के बारे में। दोस्तों ये एक जेनरिक मेडिसिन है, यानी दवाई अपने मूल नाम से आप देख सकते हैं povidone iodine ointment. United State pharmacopoeia के अकॉर्डिंग 5% है वेट बाय वेट की फॉर्म में, यानी 5% इसके अंदर जो है मेडिसिन डाली गई है। 15 ग्राम की इसकी पैकिंग है दोस्तों। ये माइक्रोवीसीडल है, वाटर सॉल्यूबल ऑइंटमेंट है। इसका मतलब होता है दोस्तों, ये जो जब किसी को कोई कट लग जाता है, कोई घाव हो जाता है और उस घाव में जो भी बैक्टीरिया की वजह से पस पड़ जाता है, यानी मान लीजिए किसी को कट लग गया या घाव हो गया और इसमें बैक्टीरिया की वजह से पस पड़ गया, तो उस पस को खत्म करता है, उस बैक्टीरिया को मारता है और घाव को सुखाने का काम करता है, यानी घाव को हील करने का काम करता है। तो दोस्तों होता क्या है कि सामान्य लाइफ में जब कभी भी व्यक्ति कोई बाहर जाता है गाड़ी से, अचानक से वो गिर जाता है या एक्सीडेंटली कोई चोट लग जाती है, तो उनको घाव, कट, खरोंच लग जाती है, तो उस समय काफी दर्द होता है और उस घाव और खरोंच में जो है बैक्टीरिया लग जाते हैं, फंगीज लग जाते हैं, तो इनको खत्म करके उसको सुखाने का यानी हील करने का ये मेडिसिन काम करती है। दोस्तों इसके बारे में जान लेते हैं किस तरह की मेडिसिन है और कैसे काम करती है, क्या इसका एमआरपी है, आपको कैसे लगाना होता है, क्या-क्या सावधानियां रखनी होती हैं। और साथ ही दोस्तों ये वाटर सॉल्यूबल ऑइंटमेंट है, यानी पानी में घुलनशील है, मतलब पानी से साफ होने वाली मेडिसिन है। अगर इसको लगाने के बाद आप उस जगह को साफ करते हैं तो इजीली पानी से ये निकल जाता है। दोस्तों फॉर एक्सटर्नल यूज है तो हमेशा ये बाहरी यूज के लिए है, कभी भी आपको इंटरनल यूज नहीं करना है। थोड़ा सा इस मेडिसिन का कंपोजिशन समझ लेते हैं। इसका जो कंपोजिशन है इसमें povidone iodine IP 5% weight by weight की फॉर्म में है दोस्तों, जो कि एक वाटर सॉल्यूबल ऑइंटमेंट है और डॉक्टर की सलाह से यूज किया जाना है। इसका जो टेम्परेचर है वो 30 डिग्री से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर 30 डिग्री से ज़्यादा टेम्परेचर दोस्तों हो जाता है तब ये मेडिसिन खराब होने लगती है। ये जो है बहुत जल्दी जल्दी मेल्ट होती है और एक अजीब सा चिपचिपापन इसके अंदर आ जाता है, मतलब बहुत ज़्यादा चिपचिपी हो जाती है और मेडिसिन जो है अपनी पोटेंसी खोने लगती है। तो हमेशा आपको एक सही टेम्परेचर पर ही मेडिसिन को स्टोर करना है।
दोस्तों, इसको फ्रिज वगैरह में नहीं रखना है, बच्चों की पहुंच से दूर रखना है और यूज करने के बाद जो ट्यूब है इसको टाइटली क्लोज कर देना है ताकि ये मेडिसिन बाहर ना निकले और ये बाहर निकल के मतलब स्प्रेड ना हो, फैले ना, मतलब तो ये चीजों का आपको ध्यान रखना है। साथ ही बात कर लेते हैं दोस्तों इसकी एमआरपी की। तो ये एमआरपी आपको कभी इस तरह की मेडिसिन पर नहीं मिलती है क्योंकि ये सेंट्रल गवर्नमेंट की सप्लाई है, बिक्री के लिए नहीं है। और अगर कोई मेडिकल स्टोर चोरी छुपे इसको बेचते हैं तो उनको जो है वो एक तरह का ऑफेंस है, वो पनिशमेंट के हकदार होते हैं। तो ये क्योंकि सरकारी दवाई है, इसको आप बेच नहीं सकते हैं और ना ही आप इसको कहीं खुले में किसी को दे सकते हैं। ये सिर्फ डॉक्टर की सलाह से सरकारी हॉस्पिटल के अंदर ही दी जाती है। दोस्तों, हिंदुस्तान एंटीबायोटिक्स ने इसको बनाया है, तो ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की कंपनी है। यहाँ इसका manufacturing licence number, batch number आप देख सकते हैं और इसकी मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपायरी डेट देख सकते हैं। मैं हमेशा आपको अपनी वीडियो में बताता हूं गाइस कि कभी भी आप मेडिसिन लाते हैं तो इसकी एक्सपायरी वगैरह सारी चीज़ें चेक कर लिया करें ताकि आप कोई ख़राब मेडिसिन लेकर ना आए। और सारी चीज़ें अगर आप देख लेते हैं तो आप अच्छी मेडिसिन लाते हैं, सेफ मेडिसिन लाते हैं, जिससे आपको बेनिफिट्स भी अच्छे मिलते हैं। गाइस, इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। आप जब इसका कैप रिमूव करते हैं तो इजीली आपको साफ हाथों से, यानी अपने हाथों को वॉश कर लीजिए। हैंड वॉश करने के बाद इसको जो है सील को आपको हटाना होता है, इस तरह से ब्रेक करना होता है। और जब आप सील ब्रेक कर देते हैं तब इजीली इसको जो है पीछे से जेंटली आप प्रेस करिए और इसको आसानी से निकाल कर जो भी जगह है, जो कट या वुंड है, उस पर आप जो है अप्लाई कर लीजिए। दोस्तों, रेड स्ट्रिप मेडिसिन है तो नॉर्मली वैसे सभी लोग यूज करते हैं, कोई भी कर सकता है, बट डॉक्टर के सुपरविजन में अगर यूज होती है तो इसके जो रिजल्ट हैं वो काफी अच्छे मिल जाते हैं। तो ओवरऑल अगर हम बात करें गाइस, तो जो कट या घाव के लिए एक बहुत अच्छी मेडिसिन है और जो कट घाव लग जाता है इसको बहुत अच्छे से ट्रीटमेंट करती है और जल्दी जल्दी इसको ठीक कर देती है। गाइस, जान लेते हैं इसके कुछ और नाम जो कि आपको बीटाडीन के नाम से ये मार्केट में मिल जाती है, लेवोडीन के नाम से मिल जाती है और साथ ही साथ अलग अलग कंपनी के अलग अलग नाम से भी आपको मिल जाती है। बट सभी में जो दवाई होगी यानी जो मूल साल्ट होगा वो पोविडोन आयोडीन ही होगा और ऑइंटमेंट की फॉर्म में होगा। तो गाइज, उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर किसी को कट घाव खरोच की समस्या होती है तो वो इसको यूज करके आसानी से अपना जो है पर समस्या को खत्म कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कर दें, शेयर कर दें और आपका अपना चैनल है Unique Medicine, इसे सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको ऐसे ही जानकारी वाले वीडियो मिलते रहें। दोस्तों, मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो में इसी तरह की एक नई जानकारी के साथ। तब तक सेफ रहिए, अपना ख्याल रखिए। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।